इसमी सदा जहरा तो मैं हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ और मेरे लख थोड़े से दवदर जाएंगे तो फ्लीज इसको मैंनेज कर लीजेगा और नई वीडियो है मैंनी पैड़ी के लिए फेस हो गया बहुत ठीकिए फेस के लिए में नहीं नहीं चीजे नहीं नहीं आपको बताती रहूंगे पर आज की वीडियो है मैनी पैड़ी के लिए वर्स वीडियो मतलब मैनी पैड़ी के लिए और यह भी बहुत अफॉर्डिबल है और ते खुश हो जाएंगी लड़किया और ते हाउस वाइक्स चौप करने वाली लड़किया खावातिन जो है वह तो इसको देख के बहुत खुश ही जाएंगी इसकी प्राइस है 100 रुपीज और यह है मैनी अल पैड़ी दोनों यह है ग्लैमर ग्लो का मैनी पैड़ी केड़ तो इसमें पैकेट्स किते हैं भूबी मैं आप लोगों से शेयर करती हूं और आज मैं पैड़ी भी गर के दिख तो मैं अचा पीछ जो आवाज आ रही है प्लीज इसको इनोर करिये क्योंकि हम साथ में मदर्स है बच्चे माशालला यहां सुबग पढ़ रहे हैं तो फर्स जो फर्स स्टेप तो नहीं है मैं स्टेप आपको बाह में बता हूंगी पर मैं आपको बता रही हैं क्या क्या है हैं और फुट लोशन तो यानि के सावन जो आप पानी में डाल के उसमें तुरगर के जो पानी में डाल के पैर या हाथ रखते हैं हील एंड अलबो ट्रीटमेंट परीम रही कृप यह भी है इसमें हैं फुट मार्क यह भी है और शो इन पॉलिश यह भी है ग्रग यह रखने के शिक्स है इसमें पैकेट और आपको बता दिया मैंने कॉन कॉन सी क्लीन जे और यह बहुत एफेक्टेट है यह नहीं है तो में पता चलेगा पर हम लोगे जो भाद जॉब करने वानी खावातीन होती हैं उनके हाथ पर इतने खराब हो जाते हैं और वह ख्याल भी न ईतने तर्फ करते हैं आपकी पैर बादे की नहीं कि अखिए कि तना सारा काम लें अगर इतने सब्सक्तूर करते हैं कि अपलब कराद की जो के अपने दिज्च्छी का थे कि वहाल करें अनकी रहार बाद्टि का उर्फाई का अब रहा जो हमारी बार लेके चल एंगर जलज़ी स्टार्ट करते हैं ताकि वीडीयो दाध लंभी नहीं हो पाश में पानी मी शोप डालूंगी और रीक्वें प्री पैड़ी में इस उख़ों। यह में डालने वाली हो भी पानी में अच्छा थोड़ा सा मुझे क्योंकि मैं एक हाथ से कैमरा हैंडल करूंगे और एक हाथ से पैड़ी करूंगी तो प्लीज थोड़ा सा इस पात का आप लोग माइन मेट किजिएगा समझ जाएगा ठीके कैमरा बैट करते हैं तो यह मैं सोग डाल चुकी हूँ सब्सक्वार मैंने इसको 2-3 मिन्ट इसमें रखना है 5 मिन्ट भी हो सकते हैं 10 मिन भी हो सकते हैं नीम गरम पानी में आपने तो डाल के अपने पैड रख देने हैं और इसकी बाद क्योंकि मैं चाहती हूँ थोड़ा साइस हूं है ठीक है अच्छे से मैंने ऐसे ऐसे करके जाव बना दिया है और पायर भी अच्छे से रब करें लोगी बन को इसके स्टेप है स्क्रॉब तो स्क्रॉब यूज कर रही हूं इस तरह आपने स्क्रॉब लगा के आप अच्छे से इसको रगड ले पैर आप बहुत ही इस तो बहुत ही अच्छे स्क्रॉब इस तो पैरों के लिए जो इस प्रॉब रहे होते है इसको तहाद रखे जाज करके इसको बार हाजर होंगी अधर थेड श्टर्ब तब मैंने लगाया है पॉलिशर तो मैं इसको 2-3 मेंट लगा के ऐसे ही चोड़ दूंगी और इसके बाद मसाज करूंगी और मैंने अपने क्यूटिकल्स अपने नेर्स वगर सबसाफ कर लिये हैं इन्चालह डेटेलिग वीडियो भी वीडियो वीडियो फिर कभी बनाओंगी क्योंके लिए बहुत जादा लंबी हो जाती है जोरे से मशाज करना है लासे स्टैप है इसका मार्क्स अच्छा इसमें दो इस्टेप लोशन भी अवेलेबल है फैनन फीट जो मैंने यूज नहीं किया और ही एन एल्बो क्रीम भी अवेलेबल है वाप मार्क्स के बाद भी लगा सकते हैं चीके मार्क्स आपको लगागे 10-15 मिंट्स के लिए छोड़ना है जब मैं इसको लगाने क बाद मैं इसको 15 मिंट्स अप्लाई करूंगे उसके बाद मैं इसको हटा के आपके सामने होंगी अब आपको फिर में रिजल्ट बताऊंगी वड़ बठे कैसे इतने असानी से मैंने सिर्फ सो रुपे में अपने पेरों का ख्याल रखा जो मैंने मार्क्स लगा के 15 मिंट के मैं इसको हटा दिया तो मैं आपको रिजल्ट दिखाना जाती हूं आप रिजल्ट देखें इस बाद में आपको यह रहा रिजल्ट को कि मेरे पैरों के हालत पहले ही आप देख चुके थे काफी खराब थी डैड स्केन रॉफनेस बहुत ज्यादा ही थी तो अभी काफी जा पैडी तो बहुत ही अच्छी है घर बैटे लेंडी के लिए औरतों के लिए बच्चों के लिए यंग्स्टर के लिए सब के लिए सारी फीमेल्स के लिए इवेंगे जैन्स भी इसको अप्लाय कर सकते हैं जो अपना खयाल रखते हैं तो मेरे तरफ से बिलकुल हंड़र अपने पैर इससे एजी लिंग कर सकते हैं तो मेरे यह वीडियो कैसी लेगी मुझे जरूर बताईएगा मुझे लाइक शेयर कॉमेंट जरूर कीजिएगा और आप लोगो नेक्स वीडियो में क्या देखना है प्लीज मुझे जरूर बताईएगा मैं आपके लिए इस तरह